तो यार आज मैं आपको powerful laptop बताने वाला हूं तो यार अगर आप ग्राफिक डिजानिंग करते हैं तो या यह specially वीडियो आपके लिए ठीक है आज मैं आपको बहुत तगड़े जो है laptop बताने वाला हूं जित पर आपने अगर 3D software यूज़ करना है आप easily normally कर सकोगे आपको कोई बहुत बहुत स्वागत है यार मेरे जाएं पर अगर जाएं पर नहीं आजाएं को गोड़े सब्सक्राइब वीडियो को पर दो लाइक ने इस साग्राम पर फेकल फॉलू लिंक बगार आ यार आपको डिस्क्रिप्टिप्स बाक्स में देखते हूं मिल जब चालू करना त इस की बात करते हैं था अबी बात करते हैं अगर आपका वजर्ण नव्य हजार से लेके एक लाइक ह County अगर आपने 3D सौफटर में में जा बगर्सक्रें को डाश कि ऑ करते हो जढ़ा स करते हो ज्यार नहीं हुत बात करता हैं 70 नवर स्रीक्र पर यार मैंि नाटीर किस्टि बात कुरूँ सबसे पहले आपको एक स्टालिश एक डिजाइन तो मिली जाता उसके बाद यह स्पैसिविकेशन के अकॉर्डिंग हो बहुत अत्तगड़ा है आपको नब्य हजार के बजड़ में इतने सई स्पैसिविकेशन मिल जाते हैं कि कि किसी और लैप्टॉप के और आ इसके डिस्प्ले कॉर्टी देखने को मिलेगी जो कि आपके लिए ही बैस डील होने वाली पिकास आपको डिस्प्ले पे ज़्यादा काम करना पड़ेगा अभी बात करते हैं इसके में स्पैसिविकेशन की मैं आपको थोड़ा सा डीपली बता देता हूँ आपको कुद मिल जागा आपको i7 भी मिल जागा लेकिन जो 90,000 में बज़र मिल पहा है ना उसमें आपको i7 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ storage की बात करूँ उसमें आपको 16 GB RAM मिल जागी प्लस आपको 5 12 GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात को आपको GTX 1650 TI 4 GB मिल जाएगा Ukrainian system की बात करूँ आपको Windows 10 देखने को मिल जाएगी बैंटरी की बात करूँ जो मैं वीड़ बात कर रहा हूँ न वह आपको 90,000 के बज़र में आप रॉक्स देखने को मिल जाता है लिंक मैंने प्रवाइड किया हुआ है आपको description box में देखने को मिल जागा अगर आपने जाना है अगर आपने देखना है तो भई आप देख भी सकते हो अभी ज़्यादा समय खराप नहीं करते सीधी बात करते है नबर टू की बात करूँ नबर टू पर यार मैंने रखा है असूस रॉक्स जब्रस जी फॉर्डिंग को अगर इस लेप्तॉफ की बात करूँ भई अगर आपने ग्राफिट डिजानिंग तो करनी है उसके साथ आपको एक स्टालिश लेप्तॉफ चाहिए आपके लिए देखने वाला एंड सबसे ज्यादा पसंद किये जाने वाला लेप्तॉप है असूस रॉक्स जी फॉर्डिंग बहुत लोगों ने इसको परचेज किया इंट्रनेशनल क्रेटर इसको बहुत पसंद करते हैं प्लस आपको 4.5 रेटिंग देखने को मिल जाती है डूगल फैन देखने मिल जाते हैं एंटी ज़स्ट कूलिंग मिल जाते है इसके भी डिस्पले बहुत class या जो कि आपको कर सकतो हो टी Comicा अब यदि बता देता हूं गों डिस्प्ले की बात हों को 14-inch Full HD plus display मिल जाते हैं जो की IPS NT के लिए डिस्प्ले प्रोसेसर की बात करूं आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिलता है 4600HS के साथ storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है एकस्पेंडेबल आपका आपको 1TB SSD देखने को मिल जाते हैं नचे की बात करों आपको नवीड है G4 RTX 1 1650-4GB मिल जाता है उप्रेनी से दिस्प्रेमिंग की बात करों आपको टैन आवर्स का बेंट्री लाव देखने को ठीक है प्राइज की बात करों आपको 90 तार के बज़डि में उसमें आपको Ryzen 6, sorry 7 देखने को मिल जागा ठीक है उसके बाद इसमें आपको 8GB मिलती है उसमें आपको 16GB RAM देखने को मिल जागी इसमें आपको 8X 1650 मिलनेगा उसमें आपको 8X 2060 देखने को मिल जागा ठीक है तो जितने आप यह खोरोगे उसके according आपको specification मिलते जाएंगे अ Acer Concept D को अगर इस laptop की बात करूँ तो यार graphic designing में अगर आप करते हो आपका जो ज़्यादा जोर है वो आखों का लगते आपको display तगरी मिलनी चाहिए तो अगर मैं बात करूँ Acer Concept D की इसमें आपको 4K display मिल जाती जो की सच में matter करती है प्लस इसके specification पूरे loaded है और इसका price भी आपको देखने को मिल जागा ठीक है तो आप देख लेना जो भी आपको specification चाहिए आप उसके और जा सकते हो अभी बात करते है अगर आपका 90 जाते लेके 1,00,000 बजट है इस price range में जो specification आपको मिलनेंगे मैं उसकी बात करने लगाँ ठीक है डिस्प्ले की बात करूँ आपक अपको AMD Radeon RX Vega 4GB मिल जाएगा ठीक है उसके बात करूँ आपको 7 आपस का बैंटरी लाग परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस आपको 85,000 से लेकि 95,000 के बजट में Acer Concept D ये specification के according मिल जाएगा तो यार में आपको बता दिये Acer Concept D के भी अगर आपन 90,000 से लेके 1,000,000 है इस Price Range में मैंने रखेते 3 लाग तो वो तो मैंने आपको बता दिये अभी आगे बात करते हैं अगर आपका बजट एकलाग से लेके एकलाग 20,000 से लेकि एकलाग 30,000 तक भी हो जाता है इस्प्राइड रेंज में मैंने फिर से यार रखे हैं तीन लाग ये तीन लेटव भी आपको पूरे लोडड़ मिल जाते हैं जिस पर आप लाउंग टैम प्रिड़ काम कर सकते हो जो भी आपको सही लगता आप उसके अचल जाना आप भी ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं बात काते हैं नम्बो थ्री की बात करो नम्बो थ्री पर यार मैंन जी को डेखने को मिलते हैं थ्रीक है आपने डिजाइन करने हैं करनी है इसगा बार भी अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टिय यूज़ करना इसी लिए तो ये श्पेशली बनी हुई है ठीकि अभी बात करते हैं तो डिस्प्ले की आपको फॉर्दी इंच फुल स्थी प्लस डिस्प्ले मिल जाते हैं जो की आइप एस लेवल डिस्प्ले ये भी मिल जात करूं आपको नवीड या जी फो एमक्स दू फाक्स जिरो मिल जागा अप जा सकते हैं अभी नबर टू की बात करते हैं नबर टू की बात करूं नबर टू पर यार मैंने रखिया इसका प्राइज आपको दो लाग के बर टक भी देखा जाती है इसका अपर आपको दो लाग के बरिर तक भी देखा जाती है दिखने को बिल जाता है यह भी दिस्प्लेइ की बात करूं आपको 14.5 इंच फूलंश डी प्लस डेस्पेमिल जाते जो की टॉच डिस्प्लेइ प्रसे शर की बात करूं आपको आई 5 ने जफो साथ मिलती है स्टोर हो को 8 GB मिल जाते है प्लस 128 फ्रेच ठीक है यह सदी देख 1640 भी मिल जाएगा 1660 Ti भी मिल जाएगा ठीक है जितना आप एक होड़ोगे उसके according specification मिलते जाएंगे और प्रेडी सिस्टम की बातों को विंडो टाइम मिल जाती है बैंटरी की बात करूँ आपको 11 आवस का बैंटरी लाव मिल जाता है प्राइस की बात करूँ आपको 90,000 से स्कार हो जाती है दो लाग के प्रेड तक देखने को मिल जाती है Microsoft Surface 3 तो यार में specification मैंने आपको Microsoft Surface 3 के भी बता दिया मैं बोलता बोलता धगया ठीक है अब भी आगे बात कर लेते हैं नमबर वन की बात करूँ नमबर वन पर यार मैंने रखी है HP Spectre X360 तो यार बहुत क्रेटर के पास आपको देखने को मिल जाता है इसकी डिस्पले बहुत अगड़े आपको स्पैस्फिकेशन की तो डिस्पले की बात करूँ आपको फिफ्टीं पॉइंट सिक्से इंच फोर के डिस्पले देखने को मिल जादी जो की टॉच्चर सद्रीन है जो की HP Pen के साथ आ दिया है अगर आपने यूज करना मतलों यूज करोगी यार अगर आप ग्राफिक डिज मिल जाता बात करूं आपको थोडि आवस का बैंटरी बैका मिल जाता है प्राज की बात करूं को एक लाख 20,000 के बज़र से लेके एक लग ठीस वजर में HP स्पेक्टर X360 देखने को मिल जागी तो यहार में मैंने आपको HP स्पेक्टर X360 के भी बता दी है अगर आपने इस ल लोगो लाख है स्प्राइज रेंज में मैं तो आपको कहना चाता हूं कि आप Apple Macbook 13 के और चल जाना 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 फिर आप Apple Macbook Pro की और चल जाना बात करूं मैं Apple Macbook 13 की तो वह आपको देड़ लाख के बद्र में मिल जाएगी हो सकती है अभी बात करते है Apple Macbook Pro की तो अगर आपका बज़िट दो लाख है किसी और लैप्टॉप के और जाने की जुरूरत नहीं है अगर आपने कोई भी मतलब 3D work करना चाहते है अगरेटर काम करना चाहते है अगरेटर काम करना चाहते है तो एपल Macbook Pro आपके लिए परफेक्ट डील हो सकती है तो यह अभी मैं बात कर लेता हूं आपल Macbook Pro के में स्पेस्फिकेशन की ज्यादा डीपली नहीं बताऊंगा वीडियो जातों लंबी नहीं करने बाद तो यह डिस्प्ले की बातों को 13 इंच 15 डिस्प्ले मिल जाते है जो की अगर आपने लाप्टाप बता दिया जो की बैस्ट हैं फोर ग्राफिक डिसानि के लिए अगर आपने कोई भी हाईवी सॉफ्ट पर काम करना आप कर सोगे प्लस भी अगर आपने लॉंग टाइम लाप्टाप को रखना आप इसली नॉम भी रख सकते हो आपको कोई भी प् आप आप तेंक यू